जब बुद्ध से पूछा जाता है कि ईश्वर कैसा है तो वह एक उदाहरण के सहारे समझाने का प्रयास करते हैं। हाथी के विशाल शरीर का उदाहरण देते हैं। कुछ अंधों को जिन्होंने हाथी के बारे में कभी सुना ही नहीं और उसे कभी जाना ही नहीं और कभी भी हाथी का उन्होंने एहसास नहीं किया। और उन्हें कहा जाता है कि वे हाथी के पास जाएँ और वह क्या है उसे पहचानने का प्रयास करें। सारे अंधे हाथी के पास जाकर उसे छूकर पहचानने का प्रयास करते हैं। पहला व्यक्ति उसके बाहरी दांतों को छूकर कहता है, यह तो भाला है, क्योंकि उसे वह तो भाले जैसा प्रतीत होता है। दूसरा व्यक्ति हाथी के सूंड को छूकर कहता है कि यह तो सांप है। तीसरा व्यक्ति उसके कानों को छूता है और वह उसको पंखे जैसा लगता है। वह कहता है, यह पंखा है। चौथा व्यक्ति हाथी के पेट को छूकर कहता है, यह तो दीवार है। पांचवा व्यक्ति हाथी के पैर को पकड़कर कहता है कि यह पेड़ है। छठा व्यक्ति हाथी की पूंछ पकड़कर कहता है, यह तो रस्सी है। तो बुद्ध के अनुसार ईश्वर का प्रश्न बहुत व्यापक है। जिस प्रकार एक अंधा व्यक्ति हाथी के अलग अलग अंगों को पकड़कर उसे अपने एहसास के अनुसार नाम दे देता है, किसी को भाला लगता है तो किसी को सांप प्रतीत होता है। कोई कहता है कि यह पंखा है तो कोई कहता है यह दीवार है। किसी अंधे को पेड़ लगता है तो किसी को रस्सी लगता है। तो इस प्रकार के उत्तर हमने ईश्वर के बारे में ढूंढ लिए हैं। इसी के तहत हम आगे ईश्वर को और विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे। तो पुनः हम वही प्रारंभिक प्रश्न पूछते हैं कि ईश्वर है या नहीं है। तो इसका पहला उत्तर दिया जाता है, हाँ है। फिर इसके बाद में अगला प्रश्न उत्पन्न होता है कि ईश्वर कैसा है?
इस प्रश्न के उत्तर पर विभिन्न धर्म और उनकी मान्यताओं के अनुसार कोई कहता है ईश्वर साकार है, मतलब वह ईश्वर को कोई न कोई रूप देता है। फिर कोई साकार में उसे मानव जैसा लगता है, तो कोई उस ईश्वर को मानव रूप में स्वयंभू के रूप में मानता है, तो कोई कहता है ईश्वर परमेश्वर का पुत्र है और वह उस रूप में उसकी पूजा करता है, तो कोई उस ईश्वर की पत्नी के रूप में उसे मानता है और ईश्वर को नारी शक्ति के रूप में पूजता है। तो कहीं पर किसी को ईश्वर के संबंधित मानकर उसे पूजा जाता है। एक मत ईश्वर की मूर्ति बनाकर उस मूर्ति की पूजा करता है और वह इसमें ही अपने ईश्वर को मानता है। वहीं पर दूसरा मत है मूर्ति पूजा को ईश्वर के प्रति अपराध मानता है और वह मूर्तियों को नष्ट करने में ही अपने ईश्वर को मानता है। तो कहीं पर ईश्वर को बुरी शक्तियों पर नियंत्रण करता मानते हैं, तो कहीं पर ईश्वर को तांत्रिक क्रिया के जरिए माने जाते हैं। और तो और सबसे बड़ी विशेषता तो कोई शव पर बैठकर तांत्रिक क्रिया की साधना के जरिए ईश्वर को मानता है। इनसे अलग दूसरा मत ईश्वर को निराकार के रूप में मानता है। वे कहते हैं ईश्वर का कोई आकार नहीं है। निराकार में भी कोई ईश्वर को रोशनी जैसा निराकार मानता है, तो कोई मानता है कि ईश्वर के आकार की कल्पना भी नहीं की जा सकती। वहीं पर हम एक वर्ग ऐसा भी देखते हैं जो ईश्वर को मानता ही नहीं, उनके अनुसार ईश्वर नहीं है। तो ये सारे उत्तर ठीक उस अंधे व्यक्तियों के उत्तर से मिलते जुलते हैं कि जिन्होंने हाथी के एक अंग को छूकर कोई उसे भाला तो कोई सांप तो कोई उसे पंखा, दीवार, पेड़ या रस्सी कहता है, मगर सत्य तो कुछ और ही है।
तो बुद्ध कहते हैं कि जिस प्रकार हाथी इतना व्यापक है या बड़ा है कि अंधे उसके अंगों को छूकर अलग अलग एहसास करते हैं, ठीक ईश्वर का प्रश्न भी इतना व्यापक या बड़ा है कि कोई भी ईश्वर के जिस रूप में वो सोचता है, वह उसे वैसा ही मानने लगता है। मगर ishwar kaisa hai, यह प्रश्न इतना व्यापक है कि इसे व्यक्त नहीं किया जा सकता। ईश्वर की महत्वता पर बुद्ध एक और उदाहरण के माध्यम से ईश्वर के महत्व को समझाने की कोशिश करते हैं। बुद्ध से तत्व संबंधी प्रश्न पूछा जाता है तो बुद्ध एक प्रश्न का जवाब मांगते हैं। वे कहते हैं, एक व्यक्ति कहीं जा रहा हो और अचानक से उसे कहीं से जहर भरा तीर लग जाए तो उसे क्या करना चाहिए? पहले उसे शरीर में लगे तीर को निकालना ठीक होगा या फिर देखना कि तीर कहाँ से आया है और किसे लक्ष्य कर मारा गया है। बुद्ध कहते हैं, पहले शरीर में घुसे जहर लगे तीर को निकालना होगा, नहीं तो जहर पूरे शरीर में फैल जाएगा और व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है। तो इसके लिए कहते हैं वो कि सबसे पहले जीवन के दुखों के निवारण का उपाय किया जाए या व्यर्थ के प्रश्नों का उत्तर ढूंढा जाए। तो इस प्रकार बुद्ध ने परमेश्वर की सत्ता को अस्वीकार किया और इसे व्यर्थ का प्रश्न माना। वे अनीश्वरवाद की स्थापना करते हैं। बुद्ध ईश्वर पर विश्वास नहीं करते हैं। अधिकतर बुद्ध आत्मा, ईश्वर, जगत प्रश्नों पर मौन रहते हैं। बुद्ध कहते हैं कि इन्हें व्यक्त नहीं किया जा सकता। इसमें समय व्यर्थ करने के बजाय दुनिया जो दुख के आग में जल रही है उससे बचाने का मार्ग खोजा जाए। तो इस प्रकार सम्यक बुद्ध इस जीवन को प्रधान प्राथमिकता देते हैं। उनके अनुसार हमारा यह जीवन महत्वपूर्ण है। इस जीवन को कैसे समझा और जाना जाए और इस जीवन को किस प्रकार जिया जाए, ये महत्वपूर्ण है।
तो यह थी बुद्ध धर्म से जुड़ी थोड़ी सी रोचक जानकारी। मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि बुद्ध धर्म को विस्तार से जानने के लिए आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। वीडियो का शीर्षक है भाग पाँच, Buddhism religion, universe, God and we. या आप डिटेल के सेक्शन में या प्लेलिस्ट में भी जाकर आप देख सकते हैं। इसमें विस्तार से बुद्ध धर्म के इतिहास, महात्मा बुद्ध की जीवनी, संदेश, प्रचार प्रसार व बौद्ध दर्शन के बारे में बताया गया है। तथा आप यह भी जान पाएंगे कि बुद्ध धर्म क्या सोचता है ब्रह्मांड के बारे में, ईश्वर के बारे में और खुद के बारे में कि उसके क्या विचार हैं। साथ ही साथ मैं आपसे पुनः एक और अनुरोध करूंगा कि दुनिया के अन्य धर्म का क्या इतिहास है, क्या मत है, क्या संदेश है, दुनिया के अन्य धर्म क्या सोचते हैं ब्रह्मांड के बारे में, भगवान के बारे में तथा अपने बारे में। इन सभी विचारों को विस्तार में जानने के लिए देखें, हिंदू धर्म के बारे में जानने के लिए देखें भाग एक, हिंदू धर्म ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part one, Hindu religion, universe, God and we. यहूदी धर्म के बारे में विस्तार से जानने के लिए आप देखें भाग दो, यहूदी धर्म, part two, Judaism religion, universe, God and we. ईसाई धर्म के बारे में विस्तार से जानने के लिए आप देखें भाग तीन, ईसाई धर्म ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part three, Christianity religion, universe, God and we. इस्लाम धर्म क्या सोचता है इसके बारे में उसके, उसको विस्तार से जानने के लिए आप देखें भाग चार, इस्लाम धर्म ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part four, Islam religion, God, universe and we. Buddhism religion क्या सोचता है उसके बारे में विस्तार से जानने के लिए आप देखें भाग पाँच, बुद्ध धर्म ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part five, Buddhism religion, universe, God and we. और भाग छः में हम जानेंगे कि विज्ञान का क्या मत है, विज्ञान क्या सोचता है ब्रह्मांड के बारे में, ईश्वर के बारे में व खुद अपने बारे में। भाग छः, विज्ञान मत ब्रह्मांड ईश्वर व हम, part six, science, universe, God and we. आप सभी वीडियो के देखने के पश्चात निश्चित रूप से सबसे गूढ़तम प्रश्न ईश्वर, ब्रह्मांड व खुद अपने आप को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आप अभी अवश्य इस चैनल को लाइक करें, सकारात्मक कमेंट करें और ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ये बहुत अच्छी धर्म उपयोगी सटीक जानकारी आपको देगा। धन्यवाद।